नमस्कार कंगना रनौत क्या याद आया विवाद सही पकड़े हैं एक दूसरे के पर्यायवाची हो गए है जहां जहां कंगना वहाँ वहाँ विवाद और विवाद भी कोई ऐसा वैसा नहीं बल्कि इस बार तो मैडम ने कुछ ऐसा कह दिया कि ना सिर्फ उनके पदमश्री को वापस लेनी की मांग हो रही है बल्कि आक्टरस को गिरफतार करने के लिए एक स्वर में आवाज बुलंद की जा रही है आपको याद होगा कंगना ने हाल ही में साल 1947 में मिली आजादी को भीग बता दिया था उसके बाद से ही वो चारो और से घिर गई बीज़ेपी सांसत वरुन गांधी हो शिव सेना हो आमादमी पार्टी हो या फिर कॉंग्रेस सभी ने कंगना के इस बयान को देश द्रोही करार दिया है और अब NCP नेता नवाब मलिक ने कंगना की गिरफतारी की मांगी नवाब मलिक ने कंगना के विवादित बयान पर कहा हम कंगना रनाओत के बयान की कड़ी निंदा करती है उन्होंने सोतंतरता सेनानियों का अपमान किया केंद्र को उनसे पदमश्री वापस लेना चाहिए और उन्हें गिरफतार करना चाहिए ऐसा लगता है कंगना रनाउत ने इस तरह का बयान देने से पहले मलाना क्रीम यानि की हशीश एक विशेश किस्म की ड्रक्स होती है जो हिमाचल में उखती है उसकी भारी फुराकी है बतादे हाल ही में कंगना रनाउत को पदमश्री समान से नवाजा गया है कंगना ने देश की आजादी पर विवादित बयान दिया था और ये बयान उनका पदमश्री समान मिलने के बाद आया है जिस पर अब बवाल हो रहा है कंगना ने एक न्यूस चैनल के इवेंच पर बात करते हुए कहा था भारत को सही माइने में आजादी 2014 में मिली है 1947 में भीक में मिली थी अब कंगना की यही बाते सब को चुब रही है सोशल मीडिया पर वो ट्रोल हो रही है वैसे आपका इस खबर पर क्या कहना है कमेंट करके हमें जरूर बताएं बॉलिवुड से जुड़ी खबरों को जानने के लिए हमारे साथ बने रही है